इस video में मैं आपको data entry work kaise karte hai इसके बारे में ए टू जेड सब कुछ बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निर्मल सिंह खोलिया और आपका स्वागत है EasyTech Class के इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आप डेटा एंट्री के बारे में जानना चाहते हैं कि data entry work होता क्या है, उसके लिए आपको क्या स्किल्स सीखनी होंगी और कैसे आप data entry jobs कर सकते हैं, तो इस video में मैं बिना बातों को घुमाए फिराए आपको एक्यूरेट और टू द पॉइंट नॉलेज देने की पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मैंने देखा है कि यूट्यूब में डेटा एंट्री के ऊपर काफी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दी जाती है और डेटा एंट्री के नाम पर लोगों के साथ काफी ज्यादा स्कैम्स भी होते हैं। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को डेटा एंट्री के बारे में करेक्ट जानकारी मिले। तो चलिए आपके टाइम की रिस्पेक्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कहीं भी अगर आप data entry work या डेटा एंट्री जॉब सुनते हैं तो वहां पर बात की जा रही है कंप्यूटर्स में डेटा को एंटर करने की। यानी आपके पास एक बड़ी सी फाइल हो सकती है जिसमें रॉ डेटा होगा जिसे आपको टाइप करके कंप्यूटर में एंटर करना होता है। तो डेटा एंट्री ऑपरेटर के रूप में आपका काम डेटा प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर्स जैसे माइक्रोसॉफ्ट Excel हो गया, Google sheet, Libre Office Calc, M S Access, इन तमाम सॉफ्टवेयर्स का यूज करके कंप्यूटर में डेटा को एंटर करना, एडिट करना, डेटा को रिव्यू करना और समय-समय पर उसे अपडेट करना होता है। तो अगर आपको इन सॉफ्टवेयर्स का यूज करना आता है और आपकी टाइपिंग स्पीड भी अच्छी है तो फिर आप data entry jobs कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे ना तो इन सॉफ्टवेयर्स का यूज करना आता है और ना ही मेरी टाइपिंग स्पीड अच्छी है, तो कोई बात नहीं, आ, मैं ये वीडियो इसीलिए बना रहा हूं ताकि आपको डेटा एंट्री की ए टू जेड सभी चीजें सिखा सकूं। तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए, वीडियो में आगे मैं आपको Excel में data entry kaise karte hai ये बहुत अच्छे से सिखाऊंगा और डेटा एंट्री से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपको दूंगा। तो, अ, data entry jobs बेसिकली दो टाइप्स की होती हैं। एक तो होती है रिमोट data entry jobs और दूसरी होती है in house data entry jobs. इन्हें आप सिंपल लैंग्वेज में online data entry jobs और ऑफलाइन data entry jobs भी कह सकते हैं। ऑनलाइन data entry jobs में आपको किसी ऑफिस में जाकर काम नहीं करना होता, बल्कि आप कहीं भी हो आप वहीं बैठकर अपना काम कर सकते हैं। बस आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। हालांकि कई बार लैपटॉप और कंप्यूटर भी आपको कंपनी द्वारा दिया जाता है। आमतौर पर ऑनलाइन data entry jobs में आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाता है, उसकी एक टाइम लिमिट होती है और उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना काम कंप्लीट करना होता है और पर प्रोजेक्ट के हिसाब से आपको पेमेंट मिलती है। इसके अलावा आपको प्रति घंटे के हिसाब से भी पे किया जा सकता है, यानी जितना घंटा आप काम करेंगे आपको उतना ही पेमेंट मिलेगा। यानी आप एक पार्ट टाइम जॉब की तरह से कर सकते हैं। Although online data entry jobs full time भी होती है, जहां आपको मंथली बेसिस पर सैलरी मिलती है। इसके विपरीत ऑफलाइन data entry jobs में आपको ऑफिस में जाकर या किसी एक लोकेशन में जाकर डेटा एंट्री का काम करना होता है। ये मोस्टली एक फुल टाइम जॉब होती है और आपको मंथली बेसिस पर सैलरी मिलती है। तो अब तक हम ये जान चुके हैं कि data entry work होता क्या है और data entry jobs कितने टाइप की होती है। अब आपके मन में सवाल होगा कि मुझे data entry jobs मिलेंगी कहाँ? तो कुछ बेस्ट ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स हैं जहां आप डेटा एंट्री की जॉब्स सर्च कर सकते हैं, जैसे Naukri dot com, Upwork, Fiverr, Indeed, ऐसे ही बहुत सारे ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स जहां आप ऑनलाइन और offline data entry jobs search कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप गूगल में online data entry jobs search करेंगे तो आपको कई सारे वेबसाइट्स के लिंक मिल जाएंगे जहां से आप उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स निकालकर उनसे उस जॉब से रिलेटेड पूछ सकते हैं। हालांकि ये आपको देखना होगा कि वो एक जेन्युइन data entry jobs हो ताकि आपके साथ कोई स्कैम ना हो। अब लेकिन जॉब करने के लिए आपको data entry work भी आना चाहिए, तो किसी भी डेटा एंट्री जॉब को करने के लिए जो सबसे अनिवार्य स्किल है वो है माइक्रोसॉफ्ट Excel. हालांकि डेटा एंट्री में आपको और भी कंप्यूटर प्रोग्राम्स का यूज करना आना चाहिए, जैसे M S Access, M S Word, Zoho Forms, auto entry etcetera. अब चूंकि Excel सबसे इंपॉर्टेंट है तो इस वीडियो में हम Excel में data entry kaise karte hai इसके बारे में सीखेंगे। हालांकि अगर आपको और टूल्स का यूज सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं धीरे-धीरे इन सभी टूल्स को सिखाऊंगा। चलिए Excel में डेटा एंट्री कैसे करेंगे आप इसको सीखते हैं। Excel को ओपन करने के लिए यहाँ नीचे सर्च बॉक्स में टाइप कीजिए Excel और ओपन पर क्लिक कीजिए। ये Excel की स्टार्ट स्क्रीन है। अब क्योंकि हमें बिल्कुल शुरुआत से डेटा एंट्री करनी है तो हम ब्लैंक वर्कबुक पर क्लिक करेंगे। ये है Excel का यूजर इंटरफेस। इसमें ऊपर की तरफ आपको कई सारे टूल्स देखने को मिल रहे हैं और नीचे ये है Excel सीट या वर्कशीट जिसमें हम डेटा एंटर करते हैं। इससे पहले कि मैं आपको Excel में डेटा एंटर करना सिखाऊं, कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो हर Excel यूजर को पता होनी चाहिए। तो पहली कॉमन टर्मिनोलॉजी है सेल। इस वर्कशीट में आपको जो ये बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं जिनमें हम डेटा एंटर करते हैं, इन्हें कहते हैं सेल। और जिस भी सेल को हमने सेलेक्ट किया होगा उसे कहेंगे एक्टिव सेल। अब यहाँ जो A1 लिखा हुआ है ये है सेल रेफरेंस, या इसे हम सेल एड्रेस भी कहते हैं। तो वर्कशीट में जिस भी सेल को आपने सेलेक्ट किया होगा यहाँ नेम बॉक्स में उसका सेल एड्रेस आपको शो होगा। वर्कशीट के ठीक ऊपर ये जो आपको अल्फाबेट्स दिखाई दे रहे हैं ये हैं कॉलम हेडिंग्स। अगर आप किसी भी कॉलम हेडिंग पर क्लिक करेंगे तो पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। और लेफ्ट साइड में ये जो नंबर्स हैं ये हैं रो हेडिंग्स। जैसे ही आप किसी भी रो हेडिंग पर क्लिक करेंगे तो पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। मतलब ये जो खड़ी लाइंस हैं इन्हें कॉलम्स कहते हैं और ये जो तिरछी लाइंस हैं इन्हें रोज कहते हैं। और इस एक वर्कशीट में टोटल दस लाख अड़चालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर रोज और सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होते हैं। यानी अगर आप वर्कशीट को नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे या राइट साइड की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये वर्कशीट बहुत बड़ी है, यानी आप इसमें बहुत लार्ज डेटा भी एंटर कर सकते हैं। अब ये तो एक वर्कशीट है। अगर आप इस छोटे प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे तो आप एक न्यू शीट क्रिएट कर सकते हैं। शीट डिलीट करनी है तो इस पर राइट क्लिक कीजिए और डिलीट ऑप्शन पर क्लिक कीजिए।
अगर इस Excel फ़ाइल को मैं सेव कर दूँ तो उसे हम कहेंगे वर्कबुक, और एक वर्कबुक में कई सारी वर्कशीट हो सकती है। अगर मैं वर्कशीट में मल्टीपल सेल्स को सिलेक्ट कर लूँ तो इसे कहते हैं सेल रेंज, और ये जो ऊपर व्हाइट सेक्शन है इसे कहते हैं फॉर्मूला बार। अगर आपने किसी सेल में फॉर्मूला लगाया होता तो उस सेल को सिलेक्ट करने पर आपको यहाँ फॉर्मूला बार में वो Excel फॉर्मूला शो होगा, जिसे आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। तो ये थी बेसिक टर्मिनोलॉजी जिनके बारे में जानना बहुत आवश्यक है अगर आप Excel में काम करना चाहते हैं, क्योंकि जब आगे मैं इन शब्दों का यूज करूँगा तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैंने ये क्या बोल दिया, और ये शब्द ऐसे हैं जो Excel में बार-बार यूज किए जाते हैं। तो चलिए अब सीधे Excel में डेटा एंटर करना सीखते हैं। तो जिस भी सेल में आपको डेटा एंटर करना है उस सेल में क्लिक करके उसे सिलेक्ट कीजिए। अब जैसे मुझे एक इलेक्ट्रॉनिक होलसेलर के सेल्स डेटा की एंट्री करनी है तो नॉर्मली हम फर्स्ट रो में हेडिंग्स लिखते हैं, तो हम लिखेंगे ऑर्डर डेट। फिर नेक्स्ट कॉलम में मूव करने के लिए कीबोर्ड में आपको टैब की दबानी है। हालाँकि आप माउस से भी नेक्स्ट कॉलम में क्लिक कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि डेटा एंट्री में टाइपिंग स्पीड बहुत मैटर करती है तो आपको शॉर्टकट कीज का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट टाइप करेंगे बायर, फिर टैब की दबाएँ, फिर सेल्समैन, फिर आइटम, फिर यूनिट्स, फिर यूनिट प्राइस, लास्ट में सेल्स अमाउंट। लेकिन अगर आपको लेफ्ट कॉलम्स की तरफ मूव करना है तो आप शिफ्ट प्लस टैब की का यूज करेंगे, और अगर आपको नीचे की रोज में मूव करना है तो एंटर की दबाएँ, और ऊपर को मूव करना है तो शिफ्ट प्लस एंटर की दबाएँ। हालाँकि आप कीबोर्ड में left, right, up, down arrow keys का यूज करके भी वर्कशीट में मूव कर सकते हैं। अब आप देख रहे होंगे कि A1 cell का जो डेटा है वो हमें पूरा नहीं शो रहा, यानी जो कॉलम की विड्थ है वो छोटी है। तो जब भी आपकी कॉलम की विड्थ छोटी या बड़ी हो तो सिंपली उस कॉलम के बीचों बीच में माउस कर्सर को रखकर डबल क्लिक करें, तो इससे कॉलम जो है वो एडजस्ट हो जाएगा टेक्स्ट के हिसाब से। अगर मान लीजिए आपको किसी सेल के डेटा को चेंज करना है, जैसे यहाँ मुझे आइटम की जगह प्रोडक्ट लिखना है, तो मैं इस सेल पर क्लिक करूँगा और सीधे प्रोडक्ट लिख दूँगा। आपको इसके लिए डेटा को डिलीट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको किसी सेल के डेटा को डिलीट करना है तो उस सेल को सिलेक्ट कीजिए और कीबोर्ड में डिलीट या बैकस्पेस की दबाएँ, तो इससे जो है उस सेल का डेटा डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप गलती से किसी डेटा को डिलीट कर देते हैं तो उसके लिए आप अंडू शॉर्टकट की का यूज कर सकते हैं, जो है कंट्रोल प्लस जेड। तो उससे जो है डिलीट किया गया डेटा आपका वापस आ जाएगा। अब मान लीजिए मुझे किसी सेल के डेटा को कॉपी करके किसी दूसरी सेल में पेस्ट करना है, तो सेल को सिलेक्ट कीजिए, कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट की दबाएँ। अब उस सेल को सिलेक्ट करें जहाँ डेटा पेस्ट करना है और कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस वी की दबाएँ और एंटर की दबा दें।
तो इस तरह से आप Excel में डेटा को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो ये थी कुछ बेसिक चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं। अगर आप सिर्फ इन्हें सीख लेंगे तो फिर आप Excel स्प्रेडशीट में डेटा एंटर कर सकेंगे। हालांकि इंफॉर्मेशन को सीट में एक एक सेल करके एंटर करने का ये जो तरीका है ये काफ़ी कॉमन है, लेकिन जब आप Excel में डेटा एंट्री करते हैं तो ज़्यादा बेहतर ये रहता है कि आप Data Entry Form का यूज़ करके शीट में डेटा इनपुट करें। तो Excel में डेटा इनपुट करने के लिए एक स्पेशल फॉर्म होता है जो डेटा एंट्री के काम को काफ़ी आसान बना देता है और इससे आप कम समय में ज़्यादा एंट्रीज कर पाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको उस Data Entry Form के ऑप्शन को यहाँ रिबन में या इस क्विक एक्सेस टूल बार में ऐड करना है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो ऑप्शन आपको यहाँ ऊपर किसी भी टैब के अंदर या इस टूल बार में नहीं मिलेगा। तो फॉर्म ऑप्शन को यहाँ ऐड करने के लिए इस डाउन एरो पर क्लिक करें, फिर मोर कमांड्स पर क्लिक करें, फिर यहाँ से commands not in the ribbon option को सिलेक्ट करें। अब स्क्रॉल करके इनमें फॉर्म ऑप्शन को ढूंढें, ये रहा, इसे सेलेक्ट करें और फिर ऐड बटन पर क्लिक करें और फिर ओके बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ ऊपर देख सकते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में आपको फॉर्म का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अब नीचे की सेल को सिलेक्ट करें और फिर ऊपर फॉर्म ऑप्शन पर क्लिक करें। तो हमारे सामने ये data entry form window open हो चुकी है। देखिए यहाँ टेबल में जो हेडिंग है वही हेडिंग हमें यहाँ लाइन से शो हो रही है। तो इसमें सबसे पहले हम ऑर्डर डेट लिखेंगे, फिर टैब की दबाएं, इससे आप नीचे के बॉक्स में चले जाएंगे, बायर नेम लिखें, फिर टैब की दबाएं, सेल्समैन का नेम लिखें, प्रोडक्ट का नाम लिखें, यूनिट्स लिखें, यूनिट प्राइस लिखें। टोटल प्राइस हम अभी नहीं लिखेंगे क्योंकि आगे वीडियो में हम फॉर्मूला का यूज़ करके इस प्रोडक्ट की टोटल यूनिट्स का प्राइस निकालना आपको सिखाएंगे, तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए, इस डिटेल को हम बाद में एंटर करेंगे। नेक्स्ट ऑर्डर का रिकॉर्ड ऐड करने के लिए हम न्यू बटन पर क्लिक करेंगे। तो देखिए जैसे ही मैंने न्यू बटन पर क्लिक किया, पिछला रिकॉर्ड अपने आप यहाँ हमारी टेबल में इनपुट हो गया। तो ये जो फॉर्म है इसकी हेल्प से Excel टेबल में डेटा इनपुट करना बहुत आसान हो जाता है। तो ऐसे ही जितने भी रिकॉर्ड्स आपको Excel टेबल में एंटर करने हैं आप इसी तरह से उन्हें इनपुट कर सकते हैं। चलिए अब मैं बाकी रिकॉर्ड्स भी एंटर कर लेता हूं। जब सभी रिकॉर्ड्स की एंट्रीज कर लें तो इस फॉर्म विंडो को क्लोज कर दीजिए। तो इस तरह से फॉर्म फीचर का यूज करके आप Excel में बड़े ही आसानी से डेटा एंट्री कर सकते हैं। नेक्स्ट, आपके लिए Excel में नंबर फॉर्मेट्स को समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जब आप डेटा की एंट्रीज करते हैं तो ये ज़रूरी होता है कि आपने अपने डेटा के लिए सही नंबर फॉर्मेट चूज किया हो। फॉर एग्जाम्पल, हमने इस कॉलम में प्राइस लिखा है, लेकिन अगर ऊपर की ये हेडिंग ना हो तो इस शीट को देखने वाला व्यक्ति ये नहीं जान पाएगा कि हमने ये प्राइस लिखा है। नंबर फॉर्मेट आपको ये बताते हैं कि स्प्रेडशीट में किस प्रकार का डेटा स्टोर है, जैसे करेंसी है, डेट है, टाइम है या परसेंटेज है। तो हम सेल्स में नंबर फॉर्मेट्स कैसे अप्लाई करेंगे? सिंपली इन सेल्स को सिलेक्ट कीजिए। अब होम टैब के अंदर नंबर ग्रुप में जनरल के आगे इस एरो पर क्लिक करें। अब यहाँ से अपने डेटा के हिसाब से एक अप्रोप्रिएट फॉर्मेट सेलेक्ट कर लीजिए। चूंकि हमने जिन सेल्स को सेलेक्ट किया है वो करेंसी है, तो हम करेंसी नंबर फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए इन सेल्स में वैल्यूज के आगे रुपए का सिंबल आ चुका है। तो नंबर फॉर्मेट से न सिर्फ आपकी स्प्रेडशीट को समझना आसान होता है, बल्कि जब आप स्प्रेडशीट में फॉर्मूला या फंक्शन का यूज करते हैं तो स्प्रेडशीट को ये पता रहता है कि किस सेल में कौन टाइप की वैल्यू स्टोर है। ऐसे ही आप अपने डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ से एक अप्रोप्रिएट नंबर फॉर्मेट को चूज कर सकते हैं। जैसे अगर डेट शो करनी है तो डेट, टाइम शो करना है तो टाइम, और अगर परसेंटेज में वैल्यू शो करनी है तो परसेंटेज नंबर फॉर्मेट को सिलेक्ट कीजिए। तो डेटा एंट्री करने के लिए आपको नंबर फॉर्मेट की जानकारी होना बेहद जरूरी है, ताकि आप वर्कशीट में डेटा को सही फॉर्मेट में रख पाएं। तो नंबर फॉर्मेटिंग के बारे में आपने सीख लिया। चलिए अब एक्सेल में आपको डेटा फॉर्मेटिंग के बारे में सिखाते हैं। अगर आप डेटा एंट्री अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आपको एक्सेल में डेटा फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं इसकी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि डेटा फॉर्मेटिंग की हेल्प से आप वर्कशीट में डेटा को बेहतर ढंग से डिस्प्ले कर सकते हैं। तो कैसे सेल्स में डेटा फॉर्मेटिंग अप्लाई करेंगे? अब जैसे ये सबसे ऊपर की पूरी हेडर रो है, लेकिन अगर मैं इसमें कोई भी फॉर्मेटिंग अप्लाई ना करूं तो इस शीट को देखने वाले को ये पता नहीं लग पाएगा कि सबसे ऊपर एक हेडर रो है। तो हम इसे सिलेक्ट करेंगे, फिर होम टैब के अंदर फॉन्ट ग्रुप देखिए, आपको कई सारे फॉर्मेटिंग टूल्स दिखाई देंगे। जैसे हम इन टेक्स्ट को बोल्ड कर देंगे, उसके बाद इसके बैकग्राउंड कलर को येलो कर देंगे। इसके अलावा यहाँ देखिए कई सारे फॉर्मेटिंग टूल्स हैं, जैसे आप फॉन्ट का स्टाइल यहाँ से चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज अगर आपको बढ़ाना है तो आप यहाँ से बढ़ा या घटा सकते हैं उसके साइज को। इसके अलावा आप टेक्स्ट के अलाइनमेंट को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे जो हमारी हेडिंग्स हैं वो सेल में लेफ्ट साइड की तरफ अलाइन है। अगर आपको इनको सेंटर में करना है तो सभी हेडिंग्स सेल्स को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर सेंटर कमांड पर क्लिक करें, तो उससे ये जो हेडिंग्स हैं वो सेल में सेंटर में अलाइन हो जाएंगे। ऐसे ही आप टेक्स्ट को सेल में लेफ्ट, राइट, टॉप, मिडिल और बॉटम में अलाइन कर सकते हैं। तो यहाँ दिए गए फॉर्मेटिंग टूल्स का उपयोग करके आप डेटा में डिफरेंट टाइप्स की फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपका जो ओवरऑल डेटा है वो बेहतर दिखेगा। अब जैसे अगर मैं इन सेल्स में जिनमें डेटा है इनमें बॉर्डर्स अप्लाई कर दूं तो मेरा डेटा और ऑर्गेनाइज दिखेगा। इसके लिए सभी सेल्स को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद फॉन्ट ग्रुप के अंदर बॉर्डर कमांड पर क्लिक करें, उसके बाद ऑल बॉर्डर्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। तो आप देख सकते हैं इन सभी सेल्स में बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। अब आप देख रहे होंगे कि ये जो डेटा है ये अधिक ऑर्गेनाइज्ड लग रहा है। हालांकि आप अपने डेटा को टेबल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी एक सेल को सिलेक्ट कर लीजिए जिनमें डेटा है, फिर कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस टी शॉर्टकट की दबाएं और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। तो इससे आपका डेटा टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ देखिए ऊपर टेबल क्रिएट करते ही आपको एक न्यू टैब दिखाई दे रही है, टेबल डिजाइन। तो यहाँ राइट साइड में देखिए एक ग्रुप है टेबल स्टाइल्स, जहां से आप अपनी टेबल को और बेहतर लुक देने के लिए डिफरेंट स्टाइल्स अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जब आप लार्ज डेटा की एंट्रीज कर रहे होते हैं तो उस समय पे ये इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपनी हेडिंग वाली रो को देख पाएं, क्योंकि जब आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो आपको टॉप रो नहीं दिखाई देती है और ऐसी सिचुएशन में नीचे की सेल्स में रिकॉर्ड्स की एंट्री करने में दिक्कत होती है। तो इसके लिए आप टॉप रो को फ्रीज कर सकते हैं। कैसे करेंगे? टेबल में किसी भी एक सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, फिर व्यू टैब में जाइए, उसके बाद Freeze Panes कमांड पर क्लिक कीजिए और फिर फ्रीज टॉप रो ऑप्शन पर क्लिक करें। अब नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए, आप देख सकते हैं हमारी टॉप रो फ्रीज हो चुकी है। तो इससे आपको रिकॉर्ड्स की एंट्री करने में काफी हेल्प मिलती है। अब चलिए आपको कुछ कॉमन Excel फॉर्मूलाज और फंक्शंस के बारे में बताते हैं, क्योंकि जब आप Data Entry करेंगे तो आपको अपने डेटा को कैलकुलेट करने की जरूरत 100% पड़ने वाली है। तो सबसे पहले एडिशन का फॉर्मूला देखते हैं। अगर आपको Excel में वैल्यूज को जोड़ना पड़ रहा है तो आप सम फंक्शन का यूज करेंगे। तो सबसे पहले आपको उस सेल को सिलेक्ट करना है जिसमें आपको टोटल चाहिए। सबसे पहले इक्वल साइन टाइप कीजिए, फिर सम टाइप कीजिए, ओपन ब्रैकेट लगाइए, फर्स्ट सेल को सिलेक्ट कीजिए, कॉलन का साइन लगाइए और फिर नेक्स्ट सेल को सिलेक्ट कीजिए। अंत में ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर की दबा दीजिए, तो आपका टोटल आपको मिल जाएगा। वहीं अगर आपको वैल्यूज को घटाना है तो उसके लिए सब्सट्रैक्शन का फॉर्मूला यूज किया जाता है। टाइप कीजिए इक्वल, फर्स्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, माइनस का साइन लगाइए, सेकेंड सेल को सेलेक्ट कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। ऐसे ही गुणा करने के लिए टाइप कीजिए इक्वल, फर्स्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, एस्ट्रिस्क का साइन लगाइए, सेकेंड सेल को सेलेक्ट कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। अगर विभाजन निकालना है तो टाइप कीजिए इक्वल, फर्स्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, फॉरवर्ड स्लैश का साइन लगाइए, सेकेंड सेल को सेलेक्ट कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। तो इस तरह से आप Excel में डिवीजन निकाल सकते हैं।
एवरेज अगर आपको निकालना है तो उसके लिए यूज होता है एवरेज फंक्शन। तो टाइप कीजिए equal average open bracket, first cell को सेलेक्ट कीजिए, कॉलन साइन टाइप कीजिए, लास्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। मैक्सिमम नंबर अगर आपको निकालना है तो टाइप कीजिए equal max open bracket, first cell को सेलेक्ट कीजिए, कॉलन साइन टाइप कीजिए, लास्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। तो आपको इन वैल्यूज में मैक्सिमम नंबर मिल जाएगा। मिनिमम नंबर निकालना है तो टाइप कीजिए equal min open bracket, first cell को सेलेक्ट कीजिए, कॉलन साइन टाइप कीजिए, लास्ट सेल को सेलेक्ट कीजिए, ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर की दबा दीजिए। तो आपको इन वैल्यूज में सबसे छोटा नंबर मिल जाएगा। तो ये थे कुछ मोस्ट कॉमन Excel फॉर्मूलाज और फंक्शंस। जैसे जैसे आप Excel और सीखते जाएंगे फिर आप और एडवांस फॉर्मूलाज का यूज करना भी सीख सकते हैं। तो चलिए अब आपको डेटा एंट्री से रिलेटेड कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स देते हैं ताकि डेटा एंट्री करते समय आपकी स्पीड और एक्यूरेसी बेटर हो पाए। मान लीजिए अगर आप सीरियल नंबर लिख रहे हैं तो नॉर्मली आप एक एक करके इस तरह से टाइप करेंगे, लेकिन इसके बजाय आप Fill Handle फीचर का यूज भी कर सकते हैं। कैसे? एक और दो टाइप कीजिए, फिर इन दोनों सेल को सेलेक्ट कीजिए, फिर सेल के बॉटम कॉर्नर में इस छोटे से ग्रीन बॉक्स पर कर्सर को रखें, उसके बाद माउस से क्लिक करके इसे ड्रैग करें। तो इस तरह से Fill Handle का यूज करके आप सीरियल नंबर एंटर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ऊपर की वैल्यू को नीचे की बाकी सेल्स में कॉपी करना है तो सिंपली उस सेल को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद Fill Handle फीचर पर क्लिक करके ड्रैग कीजिए, तो इससे सेम वैल्यू बाकी सेल्स में भी कॉपी हो जाएगी। यानी कुछ भी ऐसा आप सीट में टाइप करने वाले हैं जो एक सीरीज में है या एक पैटर्न में है, तो आप Fill Handle का यूज करके उसी सेल्स में क्विकली से फिल कर सकते हैं। जैसे मुझे मंथ्स के नाम लिखने हैं तो मैं पहली दो सेल में जैन और फेब मंथ टाइप करूंगा ताकि Excel को मेरा पैटर्न समझ में आ जाए। अब इन दोनों सेल्स को सेलेक्ट कीजिए, फिर Fill Handle फीचर पर क्लिक करके नीचे की तरफ ड्रैग करें। ऐसे ही अगर आपको डेट्स ऑटो फिल करनी है तो फर्स्ट सेल में पहली डेट लिखिए।
फिर Fill Handle पर क्लिक करके ड्रैग कर दीजिए। तो कुछ भी ऐसा आप शीट में एंटर करना चाहते हैं जो एक पैटर्न में है या एक सीरीज में है, तो उसके लिए आप Fill Handle फीचर का यूज कर सकते हैं। बस आपको पहले की दो सेल में उस पैटर्न को लिखना पड़ेगा, जिसके बाद Excel उस पैटर्न को समझ जाएगा और फिर Fill Handle फीचर पर क्लिक करके उस पैटर्न को बाकी सेल्स में आप फिल कर पा-, करा पाएंगे। तो ये कुछ स्किल्स हैं जो आपको सीखनी ज़रूरी है अगर आप डेटा एंट्री से संबंधित कोई भी काम करना चाहते हैं तो। हालांकि और भी एडवांस चीज़ें डेटा एंट्री में आप सीख सकते हैं, लेकिन शुरुआत करने के लिए इतनी नॉलेज होना इनफ है। सो होपफुली इस वीडियो को देखने के बाद आपको डेटा एंट्री की पूरी जानकारी हो गई होगी। लेकिन अगर आपके पास कोई सवाल है या आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द आपके कमेंट का मैं रिप्लाई दे सकूं। जाते जाते आपसे यही रिक्वेस्ट है, अगर इस वीडियो से आप कुछ सीखते हैं, इस वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगती है और आपको लगता है कि ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचनी चाहिए, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और अगर आप कंप्यूटर से संबंधित कोर्स, टिप्स एंड ट्रिक्स या सपोर्ट प्राप्त करना चाहते हैं तो EasyTech Class को सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो में इतना ही, आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।